नमस्कार दोस्तों, मैं राजकमा ठहनु हुआ, आज आपको बताऊंगा loops के बारे में, loops क्या होते हैं, इनका क्या use होता है, तो आज हम देखेंगे, तो हम बात करेंगे while loop के बारे में, तो सबसे पहरे देखते हैं loops क्या होते हैं, तो loops are the MATLAB construct that permit us to execute a sequence of statements more than once, अगर आप चाह loop, तो while loop में क्या होता है, जो code है, that repeated an infinite number of times until some user specified condition is satisfied, तो while loop के case में यह है, कि जो loop है, वो infinite time चलेगा एक तरीक से, जब तक कोई condition जो आपने specify की है, वो satisfy होती रहेगी, जैसे ही वो unsatisfy होगी, तो वो बाहर चला जाएगा, ठीक है, for loop के case में क्या होगा, जो code है, that repeated for a specified number of times, य यह कुछ specify जो आपने number किया है, कि इतने बार यह loop चलना चाहिए, उतने बार ही चलेगा, and the number of repetition known before the loop starts, तो इसमें basically आप अंतर देखें, तो इतना अंतर है, कि for loop में आपको पता होगा पहले से ही, कि यह कितनी बार run होगा, यह loop है, कितनी बार run होगा, while loop में आपको ऐसा कु करता रहेगा, while loop है जो, clear है दोनों में difference, तो हम पहले बात करते है, while loop के बारे में, तो while loop का syntax आप देख सकते हैं, तो syntax while लिखेंगे आप, फिर यहाँ पर जो expression है, जो condition है basically, जो check होगी, और decide होगा, कि loop run होना है या नहीं होना है, तो यहाँ पर उस expression को हम लिखेंगे, जब यह condition satisfy अगर हो जाती है, तो यहाँ पर जो आपने statements लिखे होंगे, वो execute होंगे, और finally आपको end करना होगा, तो यह इसका syntax हो गया, तो the controlling expression produced a logical value, तो यह जो expression है basically, यह logical value produce करेगा, logical value इसका मतलब 0 या 1, true और false, यही जनलिट करेगा, तो when expression returns true, control returns to while statement again and again, until expression becomes false, तो जब तक यह true रहेगा, जो control है, वो while पर वापस जाता रहेगा, यह loop है, वो चलता रहेगा, जैसे यह false होगा expression, तो फिर आगे यह execution नहीं होगा, यह end से बाहर आ जाएगा, और जो आगे lines लिखे होंगे, वो execute होना शुरू हो जाएगे, तो यह expression true होना चाहिए, अगर आप इसे execute कराना एक example लेकि हम इसे समझने कोसिस करेंगे, तो implement an algorithm that reads in a set of measurements and calculate the mean of the input dataset, तो simple सा problem कुछ इस तरीके से है, कि हमें कुछ data values दी हुई है, हमें उनका mean निकलना है, कितनी value हैं, यह अभी initially मानके चलिए, यह खिलियत नहीं है, बस आपको enter करते जाना है, और बाद में आपको, या तो इस तरीके का है, तो basically जब यहां पर यह specify नहीं है, मैं आपको इस एक idea दे रहा हूँ, कि जब आप loop लगाएंगे, तो आपको इस type की थोड़ी problem आ सकती है, कि कब तक यह calculate करेगा, या कितना data लेगा, वो data points आप पहले user से मांगेंगे, या directly data मांगेंगे, कई सारे possible solutions हो सकते तो यहां पर आपको कुछ नहीं दिया है, आप अपने तरीके से बना सकते हैं, तो mean निकालना है तो उसके लिए simply क्या होगा, जितने data sets है, जितनी value है, उन सबको add करना होगा, divide by, जितने आपके numbers है, वही mean होता है, तो देखिए कैसे से बनाएंगे, तो basically हमें इसे implement करना है तो यहां पर एक तो x को हम sum करना है बार बार, और एक यह कितने data points है, वह है, तो इसे implement करेंगे, तो सबसे पहले हमने क्या किया, लेखा n is equal to 0, n को initialize कर लिया 0, यह क्यों किया, आगे भी हम आपको बताएंगे, और sum x, यह summation basically है, उसे हमने sum x is equal to 0, यह दो variable हमने initialize कर लिये, फिर हमने लेखा, x is equal to input enter the first value, तो जो value user enter करेगा, वो x के अंदर चली जाएगी, के लिए पहली value x के अंदर चली जाएगी, उसके बाद क्या किया, हमने while loop लगा दिया, कि while x is greater than equal to 0, जो यहां पर जो value आई है, user ने enter की है, वो 0 या 0 से अधिक होती है, तो क्या होगा, यह द देखिए, अगर यहां पर मैं directly इस समें sum x यूज करता, और इसे यहां पर initialize नहीं करता, तो यह undefined हो जाता कि नहीं, error आ जाता प्रोग्राम में, इस वैसे initialize की value हमने लिख दी 0, तो यहां पर 0 हो गया, 0 प्लस जो अभी value आई है, x की वो, और वो किस में store करा दिया, sum x के ही अंदर store करा दिया, उसके बाद आपने किया, n is equal to n plus 1, देखिए, फिर again n यहां पर यूज किया है, तो n अगर यहां 0 नहीं लिखता, तो यह भी undefined हो जाता, तो यह 0, 0 plus 1, मतलब n 1 हो गया, एक number enter हो गया, n की value 1 आ गई, clear है, उसके बाद फिर आपने लिखा, x is equal to input enter next value, फिर आपने user से दूसरी value मांग ली, और उसे भी x में store करा दिया, इसका मतलब यह हुआ, कि जो आपने x की पहली value जो enter की थी, वो update हो जाएगी, वो overwrite हो जाएगी, दूसरी value से, कि अब क्या value आप enter करना है, जो value आपने enter की, उस x को लेके, फिर यह इस condition को check करेगा, ठीक है उसे लेके, क्योंकि next आपने end कर दिया है, तो end के बाद नहीं जाएगा, पहले बापस जाएगा control यहाँ पर, फिर check करेगा, कि जो x आपने enter कीया है, क्या वो 0 के बराबर या उससे ज्यादा है, अगर है, तो फिर नीचे आ जाएगा, फिर क्या होगा, जो sum x में क्या होगा आप जो sum x पुराना था, जो पुरानी value आए थी, वो plus नई value, x, वो जाएगी, दो value एड हो गई, और यहाँ n is equal to क्या होगा, n प्लस 1, n तो पहले 1 था, तो 1 प्लस 1 क्या हो, 2, तो अब 2 value और n की value 2 हो गई, फिर x is equal to, फिर दोबर आपने वोई चीज मांग ली, अगली value द तो वो इससे बाहर आ जाएगा, ठीक है, बाहर आ गया, उसके बाद क्या करना है, mean x, आपको mean निकालना था x का, तो is equal to sum x, sum x में जो value थी, हुआ जाएगी, upon n में जो value है, तो 2 number आपने enter किये थे, और n की value 2 हो गई थी, तो 2 number का sum, तो sum x में store हो गया, upon n हो गया, ठीक है, इ percentage f भी यूश कर दिया है, अगर integer आप लेके चल लें तो, percentage d भी यूश कर सकते हैं, और यहाँ पर new line operator लगा दिया है, जिससे के control हो next line में चला जाए, cursor है, वो आपका next line में आ जाएगा, clear है, तो इससे run करके भी देख लेते हैं, तो देखिए, यहाँ पर अपने program को लिख यहाँ एक file में, जिसका नाम है loop problem 1, ठीक है, इस में लेका, clc तो, जिससे के आपके जो आउपर आप पर आए, बाग clear आप जानते है, work space clear हो जाए, n is equal to 0 लिखा, sum x हो गया, x में input ले लिया, first value, बागी वही साथ चीन लिखिए, अब इसे run करके देखते हैं, enter first value, तो enter first value फिर मैंने minus 1 कर दिया, यही तो हमने का था, कि दो value हमने enter की, और फिर तीसरी value negative हमने कर दी, तो क्या होगा, enter, देखिए, mean आ गया, 15 आ गया, ठीक है, तो यहाँ आपको execute होते हुए program नहीं दिखा किस तरीके से हो रहा है, वो back end में हो रहा है, लेकिन concept इसी तरीके से है, तो and key value 2, clear है कि दो while loop चला है, I think आपको while loop clear होगा, while loop से आप कोई problem कर सकते है, फिर भी अगर आपको कोई दिखकत है, तो आप मेरे को mail कर सकते है, on my mail ID matlab by RKT, I hope आपने इस lecture को enjoy किया होगा, अगर यह lecture आपको अच्छा लगा हो, तो इसे like करें और share करें, thank you.